Hello friends, आज मैं आप लोगों के साथ एकदम कुरकुरा, चटपटा और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी शेयर करूंगी। देखने में तो ये बिल्कुल नॉर्मल पूरी की तरह लगता है, लेकिन खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
इसे आप सुबह शाम की चाय के साथ खा सकते हैं या फिर कहीं लंबे सफ़र पर जा रहे हों तो बना करके ले जा सकते हैं। ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होती है और इसी तरह से क्रिस्पी बहुत देर तक बनी रहती है।
और बनाना भी इसको काफ़ी ज़्यादा इजी है। तो चलिए इस टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता की रेसिपी अगर आपको पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल में एक कप सूजी ले लिया है। सूजी आप बारीक वाली या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। सूजी को आप छान कर ही लीजिएगा। अब इसमें आधा कप जितना हल्का सा गुनगुना पानी डालेंगे और सूजी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सूजी सूखी हुई बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, पूरी सूजी एकदम अच्छी तरह से भींग जानी चाहिए। इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इतना ही डालना है ताकि सूजी अच्छे से भींग जाए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो मैंने सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको ऊपर से कवर कर लेते हैं और कुछ देर इसको फूलने के लिए छोड़ देते हैं। तो इसको हमने कुछ देर के लिए फूलने के लिए रख लिया है, तब तक कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर तीन छोटे साइज़ के आलू ले लिया है। अगर आप बड़े साइज़ के आलू ले रहे हो तो केवल दो आलू भी ले सकते हैं और आलू को अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है, इसमें चंक्स बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इधर सूजी को फूलते हुए कुछ देर हो चुका है, सूजी अच्छी तरह से फूल चुकी है। इसको अच्छे से पहले एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सूजी को चम्मच की सहायता से ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो इसको हाथों से भी नीड कर सकते हैं। अब सूजी को मिक्स कर लेने के बाद हमने जो आलू को ग्रेट करके रखा है उसे डाल लेते हैं। साथ में कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं आधा चम्मच जितना अजवाइन ले रही हूँ। अजवाइन को हाथों पर क्रश करके डालिएगा, फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है इसमें। आधा चम्मच की जितना धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, साथ में यहाँ पर आधा चम्मच के जितना चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। धनिए को बारीक कट करके डालिएगा, नहीं तो पूड़ियाँ अच्छे से फूल नहीं पाएगी। साथ में हमने यहाँ पर आधा कप जितना गेहूं का आटा ऐड कर लिया है। आप चाहे तो मैदा भी ऐड कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और एक से डेढ़ चम्मच जितना ऑयल डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए आटे की तरह गूँथ लेंगे। इसमें मैं पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करूँगी, आलू का मॉइस्चर होगा उसी से ये आटा अच्छी तरह से गूँथ जाएगा। सूजी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से फूली हुई है, उसमें भी पानी मैंने डाला था जिसकी वजह से आटा में पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बिल्कुल परफेक्ट हमारा आटा लग करके तैयार हो जाएगा।
अगर पानी आप डाल लीजिएगा तो ये गीला हो जाएगा, फिर हमें नाश्ता बनाने में दिक्कत आएगी। अगर आपको गीला लग रहा हो तो आप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा सूखा आटा और डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको बिना पानी के ही अच्छे से गूँथ करके तैयार कर लिया है। एकदम परफेक्ट डो लग करके तैयार हुआ है। अब इसमें से छोटे छोटे पेड़े हम तैयार कर लेंगे। और पेड़े का साइज़ हमें बहुत बड़ा भी नहीं रखना है और छोटा भी नहीं रखना है। जिस तरह से हम नॉर्मल पूरी के लिए आटा की लोई लगाते हैं उसी तरह से हमें यहाँ पर पेड़े तैयार कर लेना है। तो हमने एक पेड़े को तैयार कर लिया है। अब मैं इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसको बेल लूँगी। आप चाहें तो इसे ऑयल लगा कर भी बेल सकते हैं। ये थोड़ा सा चिपचिपा सा हो रहा था, मैंने इसीलिए इसके ऊपर सूखा आटा लगा करके बेला है। और आप देख सकते हैं इसको मैंने बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है, मीडियम थिकनेस का रखा है। बहुत ज़्यादा अगर मोटा आप इसको कर देंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बन पाएगा, बहुत ही जल्दी ये सॉफ्ट पड़ जाएगा। तो यहाँ पर हमने चार पूड़ियों को बेल करके तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल को गर्म होने के लिए रख लिया था। तेल मीडियम गर्म हो चुका है। बहुत ज़्यादा तेल को गर्म नहीं करेंगे, नहीं तो पूड़ियाँ एकदम से डार्क हो जाएगी और फूल नहीं पाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पूड़ियों को डाल लिया है। हल्का सा ऊपर से प्रेस करते जाएंगे ताकि पूड़ियाँ अच्छे से फूल सके। जब पूड़ियाँ अच्छे से फूल जाएगी तब इसको पलट लेंगे और दोनों ओर से हल्का सा गोल्डन होने तक इसको फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर ये एक पूरी तल करके तैयार हो चुकी है और कितनी बढ़िया एकदम करारी से ये बन करके तैयार हुई है। तो चलिए इसको हल्का सा हम इस तरह से कढ़ाई के ऊपर रोक लेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो कढ़ाई में ही निकल जाएगा। अब मैं इस पूरी को निकाल लेती हूँ और सारे पूरियों को इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। आप देख सकते हैं एक एक पूरियाँ हमारी कितनी फूली फूली सी करारी सी बन करके तैयार हो रही है। ये पूरियाँ इतनी ज़्यादा चटपटी, क्रिस्पी और टेस्टी लगती है कि आप इसको बिना दाल सब्जी के भी खा सकते हैं और एकदम करारी बहुत समय तक बनी रहती है, जल्दी से सॉफ्ट नहीं पड़ती है। बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी दूसरी पूरियाँ भी तैयार हो चुकी है। इसी तरह से सारी पूरियों को फ्राई करते जाएंगे और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनती है। देख सकते हैं मैंने सारी पूरियों को फ्राई कर लिया है और देखने में ये कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, एकदम क्रिस्पी करारी सी लग रही है देखने में। को आप किसी भी रसेदार सब्जी के साथ खा सकते हैं या फिर बिना सब्जी के भी इसको खाएंगे तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप भी इसको अपने घर में एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, गारंटी है कि आप इसको बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर यदि पहली बार आए हों तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।
Thanks for watching.